हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मसाले वाली मिक्स पूरी। आलू मसाले वाली इस पूरी की recipe मैंने पहले भी शेयर की थी। मुझे डिमांड थी कि मैं थोड़े कम मसालों के साथ इसे ट्राई करूँ, तो मैं जिसे दोबारा ट्राई कर रही हूँ। मैंने लिया है एक कटोरी बेसन, साथ में मैंने डाला है आधा कप के करीब गेहूँ का आटा, थोड़े से इसमें धनिया पत्ते, हरी मिर्च और एक चम्मच दही डाला है। थोड़े से मैंने इसमें पुदीना के पत्ते भी मिक्स किए हैं, जिससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। मसाले वाली पूरी में दही ज़रूर डालिए, इससे पूरी बड़ी टेस्टी बनती है। एक चम्मच तेल डालकर मैंने आधा चम्मच मैंने छोटी चम्मच नमक डाला है। नमक और तेल, नमक और मसाले आप अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए। थोड़ी सी लाल मिर्च, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा ज़ीरा और थोड़ा सा गर्म मसाला इसमें ज़रूर डालें, जिससे खुशबू बहुत अच्छी आती है और टेस्ट भी बढ़ जाता है। सारी चीज़ों को कर लीजिए मिक्स, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है। दो मिनट के लिए इसे मिक्स करके छोड़ दीजिए, जिससे आलू में जो आटा है वो अच्छी तरह से बाइंड हो जाए। बाद में जितनी ज़रूरत लगे उतना पानी लगा लीजिए। ये देखिए, ज़्यादा ज़रूरत पानी की नहीं होगी, लगभग तीन चार चम्मच पानी में ही आटा गूँथ कर तैयार हो गया है। सॉफ्ट सा डो लगा के तैयार कर लिया है मैंने। इसे ढक देते हैं, तब तक करते हैं तेल गरम। तेल गरम हो गया है। ये देखिए, मैंने साथ में पूरियां भी बेल ली हैं। सारी पूरियां मैंने एक साथ बेली हैं क्योंकि इसमें आलू होता है। मैंने इसे सूखे आटे से डस्ट किया है। आप इसे तेल से डस्ट ना करें, नहीं तो ये बहुत चिपकती हैं। सूखे आटा हल्का हल्का लगाकर डस्ट करने के बाद पतली पतली पूरियां बनाकर तैयार कर लीजिए। ज़्यादा मोटी पूरियां आपको नहीं बनानी है। गरम गरम तेल में मैंने पूरी को डाल दिया है। ये देखिए, थोड़ा थोड़ा तेल ऊपर उछालते रहिए। अगर आप इस तरह से तेल उछालेंगे तो पूरी फूल जाती है। अगर आपको क्रंची पूरियां पसंद है, फुलानी नहीं है, तो इसे उसी वक्त पलट दीजिए, फिर ये ज़्यादा नहीं फूलती है। और अगर आप फुलाना चाहते हैं तो आप उसी वक्त ना पलटिए, फिर ये फूल जाएगी। ये दो ट्रिक अगर आप ध्यान में रखेंगे तो अपने पसंद से पूरियाँ बना सकते हैं। कभी कभी लंच बॉक्स में डालने के लिए हमें ज़्यादा फूली पूरियाँ नहीं चाहिए होती हैं, तो इस तरह की पूरियाँ बनाइए। यदि आपको पूरी फुलानी हो तो उसे पलट के थोड़ा थोड़ा तेल उछालिए, ये फूल जाती हैं। ये देखिए, इसे मैंने साइड से दबाते हुए तेल उछालते हुए बनाया है तो ये पूरी फूल गई है। अब आपके हाथ में है कि आप पूरी को फुला कर निकालना चाहते हैं या आप उसकी पापड़ी जैसी बनाना चाहते हैं। आप जितना तेल उछाकर पूरी को दबाएंगे, पूरी उतनी अच्छी फूलती है। ये देखिए, मैं एक और पूरी दिखाती हूँ। इसमें मैंने तेल दबा दबा के उछाल दिया है तो ये जल्दी फूल गई है और कितनी फूल गई है ये देखिए। इस पूरी को दबा कर इसकी एयर निकाल कर फिर इसे लंच बॉक्स में मैं भरूंगी। लेकिन इस तरह की पूरियां खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं और सर्व करने में तो बहुत ही मज़ेदार होती हैं। ये देखिए, पूरियां बनकर तैयार हो गई हैं, इतनी फूल गई हैं, दिखने में कलर कितना अच्छा लग रहा है। आप चाहें तो अपनी पसंद से कलर इसका और डार्क कर सकते हैं, लेकिन इतना कलर इसका अच्छा लगता है क्योंकि इसे अचार मसाले के साथ खाया जाता है।
सॉफ्ट सॉफ्ट पूरियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। अभी इन पूरियों को आप खाएँगे तो ये आपको क्रंची लगेंगी, थोड़ी देर बाद खाएँगे तो आपको सॉफ्ट लगेंगी। ऐसा इसलिए क्योंकि हमने इसमें दही और तेल दोनों ऐड किए हैं। तोड़ के दिखाती हूँ आपको पूरी को। ये देखिए पूरी तोड़ने के बाद अंदर से कितनी अच्छी तरह से कुक हुई हुई है और ऐसा लग रहा है कि फिलिंग लगाई हुई है कचौरी की, लेकिन इसमें हमने कुछ ज़्यादा मसाले नहीं डाले हैं, सिर्फ एक ही आलू ग्रेट करके डाला है। पूरियाँ बनकर तैयार हैं। कैसी लगी पूरियों की recipe मुझे ज़रूर बताइएगा, ट्राई कीजिएगा और बने रहिए मेरे साथ। Thank you, bye bye guys, take care.